अस्सलाम वालेकुम चाचा जान, कैसे हैं आप?
मुकसम सरदार साहब से खुशदिली से मिला।
वालेकुम सलाम बेटा, मैं ठीक हूँ, तुम कैसे हो? हवेली में सब कैसे हैं? जी सब ठीक हैं, आप बताएं, अब सब ठीक है?
मुकसम ने अलीसा का नाम लेना मुनासिब नहीं समझा।
हाँ बेटा, सब ठीक है, बस एक ही परेशानी लाहक है कि मेरा ऐसा कौन सा दुश्मन है जिसे मेरी फैमिली पर नज़र रखी। अल्लाह ना करता अगर हमें पता ना चलता तो।
आगे वो कुछ बोल ही नहीं सके। ये सोचकर ही रूह फना हो रही थी कि अगर उनकी बेटी को कुछ हो जाता तो।
चचा जान, आप फ़िक्र ना करें, हम जल्द पता करवा लेंगे, मैं साथ हूँ आपके। आपको मेरे होते हुए फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
मुकसम पूरे एतमाद के साथ बोल रहा था। सरदार साहब ने अपने सामने बैठे उस कामयाब मर्द को देखा जो आज ब्राउन शलवार कमीज़ पहने, बाल माथे पर बिखेरे, एक हाथ में ब्रांडेड घड़ी पहने, सफ़ेद और सुर्ख रंगत, अनाबी लबों पर घनी मूछें, दाढ़ी, छः फीट से निकलता लंबा कद, चेहरे पर संजीदगी लिए, जबकि ये बात करते आंखों में वहशत थी। वो बिलाशुबा एक बहुत खूबसूरत मर्द था।
ठीक है बेटा, मैं चाहता हूँ मुझे जल्द ही पता चल जाए तो बेहतर है, मैं दोबारा रिस्क नहीं ले सकता। इंशाअल्लाह सब ठीक हो जाएगा, आप फ़िक्र ना करें।
मुकसम बोलता हुआ उठा।
अच्छा मैं चलता हूँ चाचा जान। नहीं बेटा, खाना लग गया है, प्लीज़ खा कर जाओ। नहीं चाचा जान, इस तकल्लुफ़ की ज़रूरत नहीं, चलता हूँ मैं। नहीं बेटा, खाना खा कर जाओ, पहली बार आए हो, अब जाने नहीं दे सकता। और तुम्हारी चाची को अगर पता चला तुम ऐसे ही चले गए हो तो उन्हें बुरा लगेगा।
वो इस तरह से बोले कि मुकसम चाहकर भी इनकार नहीं कर सका। सब उस खाने की टेबल पर मौजूद थे। वो शैतान की हाला आयशा पुराने ज़माने की शायरी सुनाने में मसरूफ़ थी और अली और अहमद साथ वाह वाह करते और टेबल बजाते। तुम मिलो तो ज़िंदगी रोशन हो जाए हमारी।
वाह वाह वाह।
अली और अहमद बोले, तुम मिलो तो ज़िंदगी रोशन हो जाए हमारी, तुम्हारे आने से हम घर में बल्ब लगा लेंगे। हॉल में सबके कहकहे छूटे। सरदार साहब और मुकसम को आता देखकर आसिम ने सबको चुप रहने का इशारा किया और सब खामोश होकर बैठ गए। सरदार साहब आकर सरबराही कुर्सी पर बैठे। उनकी दाएं जानिब मुकसिम जबकि बाएं जानिब आमना बेगम बैठी थी। मुकसिम के साथ वाली कुर्सी पर उमर आसिम, उमर के सामने अली, जबकि आसिम के सामने मरियम बैठी थी। मरियम के साथ अलीज़ा, जबकि उसके साथ अहमद और अहमद के साथ वाली कुर्सी पर आयशा पुरजुमान थी। मुकसम की गैर इरादी तौर पर नज़र अलीज़ा की जानिब उठी और वहीं ठहर गई। वो पिंक कलर के कुर्ता ट्राउज़र में मलबूस थी। वो उस पर बहुत प्यारा लग रहा था। गले में पहनी चेन जिसमें एक डायमंड जुड़ा था, वो गले की ज़ीनत बनी उसकी गर्दन में बहुत खूबसूरत लग रही थी। सर पर अच्छे से दुपट्टा लिए वो इस वक्त नज़रें झुका कर बैठी थी। उसने एक बार भी नज़र उठाकर मुकसम को नहीं देखा था और उसकी नज़रों की यही हया मुकसम को जानलेवा हद तक पागल बना देती थी। और ये सोचकर कि वो और भी पागल हो रहा था कि वो कल किस हाल में थी। मासूम सी परी को कितनी तकलीफ़ उठानी पड़ी। मुक्सर ने जल्दी से अपनी नज़रों का रुख बदला, क्योंकि उसे अब अलीसा के चेहरे से नज़रें उठाना मुश्किल लगने लगा था और पता नहीं क्यों, पर उसके चेहरे से नज़रें नहीं उठा पाता था। खाना खाते वक्त सभी हंसी मजाक कर रहे थे सवाए अलीसा के। वो बस उनकी बातों पर मुस्कुरा रही थी और उन सब में आमना बेगम और सरदार साहब भी शामिल थे। वो जवान औलाद वाले होकर भी बहुत यंग थे और खुश मिजाज भी। वो अपने बच्चों के साथ दोस्तों जैसे थे। सब बातें कर रहे थे जब आयशा अलीसा से मुखातिब हुई। लाली। अलीसा ने नज़र उठाकर देखते हुए जवाब दिया, जी। लाली यार तुम बहुत खूबसूरत हो। पता है हमें, कोई और बात बताओ। जवाब मरियम की तरफ से आया था। तारीख हुआ है, खूबसूरत औरतों को शोहर गंजे मिलते हैं। अलीसा जो पानी पी रही थी उसकी बात सुनकर एकदम अच्छा लगा और वो खांसने लगी। या अल्लाह है, मेरा बच्चा क्या हो गया? आमना बेगम फ़ौरन उठकर अलीसा की पीठ पर सहलाने लगी। मुक्सम ने तड़प कर अलीसा की तरफ देखा। अलीसा का चेहरा सुर्ख हो गया था खांसने की वजह से। मैं ठीक हूँ मामा। सांस बहाल होते ही अलीसा ने बोला, तुम क्यों मेरे शोहर को गंजा करना चाहती हो यार? अलीसा ने हंसते हुए आयशा से बोला, लो मैं थोड़ी करना चाहती हूँ, वो तो मैंने पढ़ा था कहीं। तो नालायक औरत एक्सपीरियंस करने के लिए तुम्हें मैं ही मिली थी। अलीसा ने आयशा को घूरते हुए कहा, जबकि हॉल में सबका कहकहा गूंजा। मुक्सर ने भी लब दबाकर अपनी हंसी दबाई। लाली मैं एक्सपीरियंस नहीं कर रही थी, मैं तो बता रही थी। अब तुम्हारे लिए गंजा लड़का थोड़ी ढूंढेंगे, क्यों मरियम? आयशा ने मरियम को बीच में घसीटा। चुपचाप करके खाना खाओ तुम दोनों, ज़ुबान बंद क्यों नहीं रहती? मरियम ने मौके पर चौका मारा और आयशा मुंह पर सोती रह गई और खाना खाने लगी।
शुक्रिया चची जान, अब मैं चलता हूँ।
मुक्सम खड़ा होता आमना बेगम से प्यार लेता, सबको खुदा हाफिज़ कहता बाहर की जानिब कदम बढ़ाए।
अस्सलाम वालेकुम बी जान।
जहांज़ेब ने हवेली में दाखिल होते ही बी जान से सलाम किया।
वालेकुम सलाम, मेरा बच्चा आ गया, कैसे हो तुम?
बी जान ने जहांज़ेब के सर पर हाथ रखते हुए कहा,
अल्हम्दुलिल्लाह बी जान, मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? अब तबीयत तो नहीं बिगड़ी?
ठीक है बेटा, तुम बैठो। फरी, अरे ओ फरी, जल्दी पानी लेकर आ, मेरा शहज़ादा आया है। बी जान ने अफरा को आवाज़ देते हुए कहा। तभी किचन में खाना बनाते अफरा की धड़कनें जहांज़ेब के नाम पर रफ्तार पकड़ चुकी थीं। अपने दिल को संभालते वो पानी का ग्लास हाथ में पकड़े बाहर की जानिब आई, जहाँ बी जान और जहांज़ेब बैठे बातें कर रहे थे। अफरा ने नज़र उठाकर जहांज़ेब को देखा, जो ब्लैक थ्री पीस में मलबूस, हाथ में हमेशा की तरह घड़ी पहने, बाल नफासत से सेट किए, एक सेकंड में उसका दिल धड़का कर गया था। अस्सलाम वालेकुम। अफरा ने नज़रें झुकाकर जहांज़ेब को सलाम किया और पानी आगे बढ़ाया।
वालेकुम सलाम, कैसी हो?
जहांज़ेब ने पानी का ग्लास पकड़ते हुए कहा, ठीक, सिर्फ एक लफ्ज़ मुँह से अदा हुआ, मगर उस एक लफ्ज़ के पीछे क्या कुछ था ये सिर्फ अफरा का दिल ही जानता था, जो सामने बैठा सितमगर कभी नहीं जानता था, या फिर यूँ बोल दिया जाए कि वो जानना चाहता ही नहीं था।
बेटा जाओ खाना लगाओ।
माँ जी ने हुक्म दिया और वो वापस मुड़ गई, जबकि जहांज़ेब फ्रेश होने के गर्ज़ से अपने कमरे की जानिब चल दिया। जहांज़ेब के वालिद और वालिदा उसके बचपन में वफ़ात पा गए थे। वो तब ग्यारह साल का था जब वो एक कार एक्सीडेंट में अपनी जान गंवा बैठे। उनकी वफ़ात के बाद जहांज़ेब की परवरिश जहांज़ेब की दादी बी जान ने की। उनके दो ही बेटे थे, एक बेटा और बहू जवानी में ही अपनी इकलौती औलाद को छोड़कर अल्लाह को प्यारे हो गए, जबकि दूसरा बेटा रफ़ीक शाह, उनकी बेगम साइमा अपनी इकलौती बेटी अफरा के साथ हवेली में बी जान के पास ही रहते थे। जहांज़ेब के वालिदैन की मौत के बाद जहांज़ेब ने सब में घुलना मिलना छोड़ दिया था और वो आज तक ऐसा ही था, संजीदा और एक कामयाब बिजनेसमैन। जहांज़ेब इस वक्त बैकग्राउंड से टेक लगाकर बैठा अलीसा के बारे में सोच रहा था जो मरने वाली थी।
क्या मेरी मोहब्बत की मुद्दत इतनी सी थी जो शुरू होने से पहले ही ख़त्म हो जाती? नहीं, मैं उसे हर कीमत पर हासिल करूँगा। मैंने बहुत कुछ खोया है, मैं उसे नहीं खोना चाहता। और मुकसम,
उसके दिमाग में मुकसम का नाम चमका। वो उसकी आंखों में अलीसा के लिए बहुत कुछ देख चुका था, मगर
नहीं नहीं, इस बार मैं नहीं हार सकता। वो मेरी मोहब्बत है, मैं उसे किसी और का नहीं होने दूंगा, किसी सूरत नहीं।
वो खुद से वादा करता ये भूल चुका था कि जिन दुआओं में वो अलीसा को मांग रहा है उन दुआओं से ज़्यादा उन दुआओं में ताकत है जो उसे रोज़ मांगती हैं। मगर कौन किसके नसीब में लिखा जाना था ये सिर्फ खुदा जानता था कि उसे किसकी दुआ पर कुन फरमाना है।
पता चला कुछ दादा?
मुकसम इस वक्त ऑफिस में बैठा था जबकि सामने दादा हाथ बांधे खड़ा था।
नहीं सर, हम बहुत कोशिश कर रहे हैं, मगर वो कहाँ है इस बात का पता नहीं चल रहा। वो अपने बंदों से जिस नंबर पर भी बात करता है दोबारा वो नंबर ऑन नहीं होता। बहुत कोशिश के बाद सिर्फ हमारा शक जाता है कि वो दुबई में छुपा बैठा है। ठीक है, मेरी आज की टिकट बुक कराओ, आज की फ़्लाइट से मैं दुबई जाऊंगा।
मुकसम हुक्म देता उठ खड़ा हुआ था।
जी सर।
दादा जवाब देता मुकसम के पीछे कदम बढ़ाता है जो अब ऑफिस से बाहर जा रहा था। अलीज़ा आज छः दिनों बाद यूनिवर्सिटी आई थी। अब वो बिल्कुल ठीक थी। सब घर वालों ने मिलकर उसका ख्याल ही बहुत रखा था और आसिम साई की तरह साथ रहता था। वो सब लेक्चर्स लेकर आयशा और मरियम के साथ यूनिवर्सिटी से बाहर निकली तो उसकी नज़र सामने फुटपाथ पर एक बच्चे पर गई जो शायद खाने के लिए लोगों से पैसे मांग रहा था। अलीसा को उस बच्चे पर तरस आया। वो उसकी जानी पड़ी जब आयशा ने उसका बाजू पकड़ लिया। लाली कहाँ जा रही हो यार? उस बच्चे को इधर बुला लेते हैं। तुम ना जाओ।
आयशा ने अलीसा की जानिब देखते हुए बोला, कुछ नहीं होता यार, देखो वो कैसे सबके आगे हाथ फैला रहा है। मैं आती हूँ अभी। अलीसा बोलती ज़बरदस्ती आयशा के हाथ से अपना हाथ छुड़ाती आगे बढ़ गई। वो उस बच्चे के करीब पहुँचने ही वाली थी जब किसी ने उसे पीछे की जानिब खींचा और साथ ही फ़िज़ा में ज़ोरदार गोली की आवाज़ गूंजी। मुक्सिम अपनी फ़्लाइट के लिए निकला था जब रास्ते में यूनिवर्सिटी से निकलती अलीसा पर नज़र पड़ी और फिर जब वो थोड़ा चलने लगी तो दूसरी नज़र उसके सर पर गन के बने निशान पर गई। मुक्सिम गाड़ी का दरवाज़ा खोलता तेज़ कदम लेता उसकी जानिब बढ़ा और अलीसा को अपनी जानिब खींच लिया, जिसकी वजह से निशाना चूक गया और अलीसा जो अचानक संभल न सकी और सीधा मुक्सम के चौड़े सीने से आ लगी, जबकि गोली चलने से वो एकदम डर कर उसके सीने पर सर रख गई और मुक्सिम ने अलीसा के गिर्द अपना हसार बाँध लिया, जबकि वो अलीसा की धड़कनें साफ सुन सकता था। वो बहुत ज़्यादा डर गई थी। अलीसा को फ़ौरन अपनी पोजीशन का अंदाज़ा हुआ। वो एकदम मुक्सम से अलग हुई। मुक्सम ने उसके चेहरे की तरफ देखा जहाँ डर था और नज़रें फिर झुकी हुई थीं।
आप ठीक हैं?
मुक्सम की भारी गंभीर आवाज़ अलीसा के कानों में पड़ी तो वो फ़क्त हाँ में सर हिला कर रह गई। लाली तुम ठीक हो? तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं? अलीसा को मरियम और आयशा की आवाज़ सुनाई दी और वो झटके से पीछे मुड़ी। मैं ठीक हूँ, घर चलें बस। अलीसा की सहमी सी आवाज़ सुनकर मुक्सम ने अपनी मुट्ठियाँ भींच ली। हाँ चलो। आयशा कहती वहाँ से अलीसा और मरियम को लेती चली गई। मुक्सम लंबे लंबे डाक भरता गाड़ी में जा बैठा जहाँ दादा ड्राइवर के साथ बैठा हुआ था।
गाड़ी वापस मोड़ो।
ड्राइवर को मुक्सम की सर्द और सख्त आवाज़ सुनाई दी। उसने गाड़ी वापस घुमाई।
मुझे ये आदमी हर हाल में चाहिए।
मुक्सम सर्द लहजे में दादा से बोला।
ओके सर।
दादा बोलता सर झुका गया। जहाँज़ेब की आँख दरवाजे पर होती दस्तक पर खुली। वो उठा और दरवाज़ा खोला तो सामने मुलाजमा खड़ी थी। वो छोटे साहब आपको बीबी बुला रही हैं।
ठीक है, मैं आता हूँ।
उसने मुलाजमा को बोला और वो वापस चली गई। जहाँज़ेब ने अपना फ़ोन और वॉलेट उठाया और कमरे से बाहर चला गया। सीढ़ियाँ उतर कर नीचे आया तो सामने बीजान, साथ रज़िया बेगम और आलिम साहब बैठे हुए दिखाई दिए।
अस्सलाम वालेकुम चचा जान, कैसे हैं आप?
जहाँज़ेब आलिम साहब के गले मिलते हुए बोला,
मैं ठीक हूँ बेटा, अपनी चाची से पूछो जो तुमसे मिलने के लिए बेचैन थी। माँ जी कैसी हैं आप?
जहाँज़ेब रज़िया बेगम की जानिब बढ़ा। मैं ठीक हूँ मेरा बच्चा, तुम कैसे हो? और अब शहर जाकर भूल ही जाते हो, हवेली क्यों नहीं आते?
बस माँ जी, काम ही बहुत था, इसलिए शहर में रहना मजबूरी भी है।
जहाँज़ेब ने वजाहत पेश की। बीजान, एक तरीका है इसे हवेली में बांधे रखने का, इसकी शादी करवा दे ताकि ये कहीं ना जा सके। मैं तो यही चाहती हूँ, मगर एक ये और एक वो निकम्मा मुक्सम सुनते ही नहीं हैं। इनकी उम्रों में लड़के पांच पांच बच्चों के बाप बन जाते हैं और ये देखो ऐसे बैठे हैं।
खुदा का खौफ करें बीजान, पांच बच्चे।
जहाँज़ेब ने हंसते हुए कहा।
क्यों, कम है क्या?
बीजान, आपके बस दो बेटे थे और आप अब चाहती हैं कि मैं आपको क्रिकेट टीम बना कर दूँ।
शर्म कर, दादी के सामने ऐसी बातें करता है। बीजान तो उसकी बेबाकी पर घूम कर रह गई।
चलें खैर, मेरा जब शादी का इरादा हुआ मैं बता दूंगा, आप फ़िक्र नहीं करें।
जहांज़ेब बोलता बाहर की जानिब चल दिया। बीजान हवेली की छोटी बहू थी, जबकि बड़ी बहू समीना बेगम थी, जिनका बस एक ही बेटा आलिम अहमद था, जो इस हवेली की बड़ी बीजान, जबकि आयमा बेगम बीजान थी। आलिम साहब के वालिदैन की वफ़ात के बाद वो रज़िया बेगम और मुक़सम के साथ शहर आ गए थे और उधर ही बिज़नेस शुरू किया और अपने मरहूम चचा ज़ाद भाई जहांज़ेब के वालिद का बिज़नेस भी संभाला। बीजान अपने छोटे बेटे और बहू के साथ हवेली में ही रहती थी। सरदार साहब इस वक्त अपने ऑफिस में परेशान से चक्कर काट रहे थे। उन्हें पता चल चुका था कि अलीसा पर कातलाना हमला किया गया है। वो बेहद परेशान थे। उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये सब कौन कर रहा है और अलीसा के साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है। अभी वो ये सोच ही रहे थे जब कमरे का दरवाज़ा खुला और मुक़सम अंदर दाखिल हुआ।
अस्सलाम वालेकुम चचा जान। वालेकुम सलाम बेटा, बैठो।
सरदार साहब मुक़सम को बैठने का इशारा करते हुए सामने वाली कुर्सी पर बैठ गए।
मुझे कुछ समझ नहीं आ रही मुक़सम, ये सब कौन कर रहा है? किसकी मुझसे इतनी गहरी दुश्मनी है कि मैं बार बार मेरी बेटी पर हमलावर हो रहा है? हावर हसन।
मुक़सम ने जवाब दिया और सरदार साहब का रंग पल में बदला।
हावर हसन वो तो जेल में था ना, फिर ये सब वो कैसे करवा रहा है? वो वहाँ से छूट गया था और लीज़ा को बार बार नुकसान इस वजह से पहुँचाने की कोशिश कर रहा है क्योंकि जो फैक्ट्री हमने सेल करवाई थी वो अब दोबारा हासिल नहीं कर पा रहा। उसका बदला लेने के लिए उसने मुझ पर हमला करवाया था, लेकिन इत्तेफाक था कि उस दिन अलीज़ा ने मुझे बचा लिया और उसकी नज़र में अलीज़ा आ गई। अब वो अलीज़ा के ज़रिए आपसे और मुझसे बदला लेना चाहता है। वो कहाँ छुप कर बैठा है, उस बिल से उसे मैं निकाल ही लूँगा, मगर हमें अलीज़ा को महफूज करना होगा और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बात तहम्मुल से सुनेंगे।
सरदार साहब संजीदगी से मुक़सम की बात सुनने लगे।
ठीक है, अगर इस तरह वो बिल्कुल महफूज रहेगी तो मुझे कोई एतराज़ नहीं, मगर वो बहुत हसास है, उसका दिल ना दुख जाए। ऐसा कुछ नहीं होगा चचा जान, आप बस मुझ पर भरोसा रखें।
मुक़सम बोलता वहाँ से उठ खड़ा हुआ और अपने कोट का बटन बंद करता सरदार साहब को खुदा हाफिज़ कहता ऑफिस से निकल गया। अलीसा जब से घर आई थी कमरे में बंद थी। वो बहुत ज़्यादा डर गई थी। हो सकता है गलती से हुआ हो, भला मुझे कोई क्यों मारना चाहेगा। अलीसा ने बेड पर लेटे छत को घूरते हुए सोचा, हाँ ऐसा ही है, मैं पता नहीं क्यों टेंशन ले रही हूँ। अलीसा खुद को बोलती उठ खड़ी हुई और वज़ू करते वॉशरूम की तरफ बढ़ गई। नमाज़ पढ़कर अलीसा बाहर की जानिब बढ़ गई। मामा जान, अलीसा ने लॉन्च में बैठी आमना बेगम की गोद में सर रख कर लेट गई। मेरा बच्चा, आमना बेगम ने मोहब्बत से अलीसा के बालों में उंगलियां चलाते हुए पूछा, I am so relieved, you have magic in your fingers. मुझे बहुत सुकून मिल रहा है, आपकी उंगलियों में जादू है। अलीसा ने आंखें बंद करते आराम से बोला। आमना बेगम मुस्कुरा दी। तबीयत तो ठीक है तुम्हारी, क्या बात है? आमना बेगम ने फिर से पूछा।
मामा मैं ठीक हूँ, अलीसा ने आमना बेगम की गोद में मुंह छुपाते हुए कहा। कुछ देर यूं ही गुजरी और आमना बेगम ने महसूस किया कि वो सो गई है। वो अलीसा के सर पर हाथ फेरती मुस्कुराने लगी। या अल्लाह, मेरे बच्चों को हमेशा खुश रखना, उन्हें किसी की नज़र न लगे। आमना बेगम के दिल से बेहादसा दुआ निकली। मुक्सम ऑफिस रूम में बैठा इस वक्त कोई फाइल रीड कर रहा था जब ज़ैद अंदर दाखिल हुआ और मुक्सम के सामने सीने पर हाथ बांधे खड़ा हो गया। मुक्सम ने फाइल से नज़रें उठाकर सामने खड़े साइद को देखा और दाईं आईब्रो उचकाई, जैसे कहना चाह रहा हो क्या मसला है। ज़ैद ने उसका इशारा समझते हुए उसे घूरा और खुद ही कुर्सी घसीट कर बैठ गया। गोया उसे खुद ही एहसास हो गया हो सामने वाले ने तो इज्जत करनी नहीं, मैं खुद ही बैठ जाऊँ।
मैं ये क्या सुन रहा हूँ मुगज़म? क्यों बहरे हो गए हो जो अब सही से सुनाई भी नहीं देता? और तुम्हें कोई और नहीं मिला जो मेरे पास चले आए अपने बहरे होने का सबूत लेने?
मुक्सम ने संजीदगी से कहा, जबकि ज़ैद का तो पारा ही हाई हो गया।
शर्म कर कमीने, घर आए मेहमान के साथ ये सलूक करते हैं।
ज़ैद ने मुक्सम को घूरते हुए कहा।
घर नहीं ऑफिस, और मेहमान नहीं ज़बरदस्ती का मेहमान।
मुक्सम ने बड़े आराम से बोला।
जो भी है, तू मुझसे इतना कुछ कैसे छुपा सकता है?
ज़ैद असल बात पर आया।
मैंने क्या छुपाया?
मुक्सम बिल्कुल अनजान बना।
तेरी वजह से वो लड़की खतरे में आ गई, हवर कुत्तों की तरह उसकी जान लेने पे दरपे है, और तू अब उससे शादी करना चाहता है?
ज़ैद ने बहुत गुस्से से कहा।
हाँ।
एक लफ्ज़ी जवाब आया।
मुगज़म, तुम इतने सुकून से कैसे बैठ सकते हो? उस लड़की की जान को खतरा है, तुम्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
ज़ैद इस बार लाचारी से बोला। उसे अलीसा बहुत अजीज़ थी, उसे बिल्कुल अपनी बहन की तरह समझता था, इससे फ़िक्रमंद था।
बकवास बंद करो अपनी। तुमसे किसने कहा मुझे फ़र्क नहीं पड़ता? वो लड़की कोई आम लड़की नहीं है, मुगज़म मीर अहमद की रूह में बसी हुई है वो।
मुक्सम एकदम धाड़ा।
वो तुमसे नौ साल छोटी है मुगज़म।
ज़ैद ने उसे एहसास दिलाना चाहा।
वो मेरा सुकून है।
लहजा मुतमईन था।
वो तुम्हारे साथ एडजस्ट नहीं कर सकेगी।
ज़ैद ने फिर से समझाना चाहा।
मैं उसे खुद को चाहने पर मजबूर कर दूंगा।
लहजा अभी भी नॉर्मल था।
पागल मत बनो मुगज़म, और अगर उसने तुम्हें कबूल ना किया तो आना तो उसे मेरे पास ही पड़ेगा, चाहे वो कबूल करे या ना करे।
फैसला अटल था।
वो टूट जाएगी यार।
लहजे में इल्तिजा थी।
मैं उसे टूटने नहीं दूंगा। वो मेरा इश्क है, मेरा जुनून है, उसे मेरा होना ही पड़ेगा हर हाल में।
वो जुनूनी लहजे में बोला। ज़ैद को उसकी आंखों में अलीसा के लिए जुनून ही दिखा।
यार तू मेरी बात समझ क्यों नहीं रहा? वो तुम्हें जानती तक नहीं। जान जाएगी जब शोहर बनकर मिलूंगा। वो महफूज सिर्फ मेरे पास रहेगी और मैं अब और रिस्क नहीं ले सकता। उसे एक कांटा भी चुभे मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता।
मुकसम बोलता उठ खड़ा हुआ, क्योंकि उसे सरदार साहब से मिलने जाना था। वो लंबे लंबे डाक भरता बाहर की जाने पड़ गया, जबकि ज़ैद सर पकड़ कर बैठ गया। भला वो अब इस जुनूनी आशिक को कैसे समझाता। मुकसम की गाड़ी सरदार साहब के घर में दाखिल हुई और मुकसम बाहर निकला। कदम अंदर की जाने बढ़ाए। सामने नज़र उठी तो अलीज़ा सामने से सीढ़ियाँ उतरती नीचे आ रही थी। रेड और ब्राउन कलर का ड्रेस पहने, सर पर दुपट्टा लिए, गले में चमकता डायमंड कोई और ही मंजर पेश कर रहा था। चेहरे पर हर किस्म के मेकअप से पाक, बेशक वो पाकिज़गी भी में भी गज़ब ढाने का हुनर रखती थी। अलीसा की नज़र मुकसम के शूज़ पर गई। नज़र उठाने के बजाय और झुका दी। वो जानती थी कि ये उसका कोई भाई नहीं बल्कि कोई और है, शायद पापा से मिलने आए हों। वो ये सोचती खामोशी से सीढ़ियाँ उतर कर एक साइड को चली गई, जबकि मुकसिम ने उसका नज़र उठाना फिर झुका देना, उसकी एक एक हरकत को बहुत गौर से देखा। उफ, ये हया, ये लड़की कितनी शफाफ थी। वो ये सोच कर मुस्कुरा दिया और आगे की जानिब बढ़ गया।
अस्सलाम वालेकुम चचा जान।
मुकसिम ने सरदार साहब से मिलते अदब से सलाम लिया। उस वक्त सरदार साहब और मुकसम आमने सामने बैठे थे जब सरदार साहब ने बात का आगाज़ किया।
मुझे अब धमकियाँ मिल रही हैं। हावर अब अगला वार करेगा, मगर किस पर मैं इस बात से अनजान हूँ। लेकिन मैं अपने घर को किसी की दुश्मनी की नज़र बिल्कुल नहीं कर सकता। मेरी औलाद, मेरी बीवी मेरा कुल असासा है। मैं उन्हें किसी दुश्मनी में खो नहीं सकता। मुझे अलीज़ा की फ़िक्र सबसे ज़्यादा है। मेरे बेटे अपना ख्याल खुद रख सकते हैं, मगर मैं चाहता हूँ कि मैं अलीज़ा के लिए जल्द अज जल्द कोई लड़का ढूंढ कर उसकी शादी करवा दूँ। चचा जान, मैं सीधी सी बात करूँगा। मुझे बात घुमा फिरा कर करने की आदत नहीं है। परसों हवेली से बीजान, माँ जी और बाबा के साथ रिश्ता लेकर आएंगे। निकाह खुफिया होगा और सिर्फ घर वालों की मौजूदगी में होगा। अगर आपको मुझ में कोई कमी महसूस होती है तो आप इनकार कर सकते हैं।
मुकसम ने संजीदगी से कहा और उठ खड़ा हुआ।
आप अपना जवाब बता दीजिएगा, मैं मुंतज़र रहूँगा।
मुकसम कहता उठ खड़ा हुआ और दरवाजे की जानिब कदम बढ़ा दिए।
मुझे मंजूर है, तुम भेज देना।
सरदार की आवाज़ सुनते ही मुकसम उड़ा और उनकी जानिब जाकर बोला।
परसों हवेली वाले आपके पास मौजूद होंगे। खुदा हाफिज़।
कहता लंबे लंबे डाक भरता बाहर निकल गया, जबकि सरदार साहब को अलीसा की फ़िक्र होने लगी। पता नहीं वो मानेगी कि नहीं, और उसके भाई वो तो अच्छा खासा वावेला मचाएंगे। मुकसिम ने हवेली फ़ोन करके आने की इतला और वजह बता दी थी, जिसकी वजह से किसी ने भी कोई भी एतराज़ ना ज़ाहिर करते दिल से मान गए थे। आलिम अहमद को अपने जिगरी यार की बेटी दिल से कबूल थी और सबसे बढ़कर उनके बेटे की पसंद थी। वो सब बहुत खुश थे, मगर बीजान और रज़िया बेगम को सिर्फ निकाह पर एतराज़ था। वो चाहती थी कि शादी धूमधाम से हो, मगर मुकसिम के इसरार पर मान गई थी। चलो वो शादी के लिए तो माना, उनके लिए यही काफ़ी था। मुकसिम का फ़ोन मुसलसल बज रहा था। वो नहा कर निकला तो देखा कोई अननोन नंबर था। उससे कॉल रिसीव की और फ़ोन कान से लगाया।
तो कैसे हो मुकसम मीर अहमद? सुना है शादी कर रहे हो। चलो कोई बात नहीं, शादी तो तुम तब कर सकोगे ना जब वो ज़िंदा बचेगी। तुम कल उससे निकाह करने वाले हो ना, मगर अफसोस, आज तुम उसका जनाजा उठाओगे।
साथ ही कमीनगी से वो कहका लगा कर हंसा। उसकी बात सुनकर मुकसिम के जिस्म की रगें तन गई।
तुम खावर हसन भूल कर भी ये गलती मत करना, वरना ऐसी मौत दूंगा कि तुम्हारी रूह कांप जाएगी।
मुकसिम ने धाड़ते हुए कहा, जबकि मुकाबिल का एक और कहका फ़ोन के स्पीकर में गूंजा।
तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। पहले अपनी मशूका का पता तो लगवा लो। सुना है इस वक्त वो यूनिवर्सिटी से घर जाती है। सोचो अगर उसका एक्सीडेंट हो जाए या उसे गोली मार दी जाए, तुम्हारे तो।
वो भी बोल रहा था जब मुकसम ने पूरी कुव्वत से मोबाइल दीवार में दे मारा और जल्दी से अपनी कार की चाबी पकड़े बाहर को दौड़ा। फुल स्पीड में गाड़ी चलाते बीस मिनट का रास्ता दस मिनट में तय करता अलीसा की यूनिवर्सिटी पहुंचा। अलीसा यूनिवर्सिटी से बाहर निकली तो सामने कोई सड़क पर गिरा हुआ नजर आया। वो भागकर उस तक पहुंची। अभी वो नीचे झुकती वो लड़का एकदम से उठा और गोली चला दी। फिज़ा में गोली की आवाज़ के साथ साथ एक चीख की आवाज़ गूंजी। मुकसम यूनिवर्सिटी पहुंचा तो उसने देखा अलीसा चलती हुई सड़क दरमियान जा रही है और वहाँ कोई ऊंधे मुंह पड़ा है। एक सेकंड लगा उसे सारी बात समझने में। वो एक झटके से गाड़ी से निकला और दौड़ता हुआ अलीसा तक पहुंचा, उसे अपनी तरफ खींचा और उसकी जगह पर आ गया। चलाई गई गोली मुकसम के बाजू पर लगी थी, जहाँ से खून पानी की तरह बहने लगा था। मुकसम ने अपनी कोट से पिस्टल निकाली और उस लड़के की टांगों पर चला दी और वो वहीं गिर पड़ा। मुकसम ने अलीसा की जानिब देखा जो इतना डर चुकी थी कि अपनी आंखें तक नहीं खोल रही थी। मुकसिम ने उसका हाथ पकड़ा और साथ दिए गाड़ी तक आया। फ्रंट सीट पर उसे बिठाए खुद ड्राइविंग सीट पर बैठा और गाड़ी आगे को बढ़ाई। गाड़ी चलने से अलीसा फ़ौरन होश में आई और गाड़ी का दरवाज़ा खोलने की कोशिश करने लगी।
आप कौन हैं? मुझे अपने साथ क्यों लेके जा रहे हैं? प्लीज़ गाड़ी रोके, मुझे मेरे घर जाना है।
वो मुसलसल गाड़ी का दरवाज़ा खोलने की कोशिश करती बोल रही थी, जबकि मुकसम की तरफ अभी भी नहीं देखा था।
आपको समझ नहीं आ रही, प्लीज़ गाड़ी रोके, मुझे कहीं नहीं जाना।
अलीसा की बात सुनकर मुकसिम ने एक झटके से गाड़ी रोकी। अलीसा को समझने का मौका दिए बगैर उसकी तरफ झुका और गले की महसूस रग दबा दी, जिसकी वजह से अलीसा फ़ौरन होश से बेगाना हो गई। मुकसम ने उसका सर सही से सीट से लगाया और उसकी सीट बेल्ट बांधी और एक नज़र उसके चेहरे पर डाली।
बहुत बोलती हो लिटिल गर्ल।
वो बोलता हल्का सा मुस्कुराया और गाड़ी आगे की जानिब बढ़ा दी। घर पहुंचकर अलीसा को नरमी से बाजू में उठाया और अपने बेडरूम में आकर आराम से बेड पर लिटाया और दादा को फ़ोन मिलाया।
दादा, पंद्रह मिनट में काजी साहब और कुछ गवाहों को लेकर पहुंचो।
वो बोलता फ़ोन बंद कर गया और अगली कॉल मिलाई।
जैद, अगले दस मिनट में मेरे घर पहुंचो।
मुकसम बोलता बिना ज़ैद की सुने फ़ोन बंद कर गया। मुकसम ने फ़ोन रखकर मुड़कर अलीसा की तरफ देखा, जो थोड़ा थोड़ा होश में आ रही थी। उस पर एक नज़र डालता वो ड्रेसिंग टेबल के सामने आकर खड़ा हो गया। अपना कोट और शर्ट उतार कर ज़ख्म देखने लगा। गोली बाजू को लगकर गुजरी थी, इससे ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ, मगर ज़ख्म गहरा था। वो ज़ख्म को देखता दराज से फर्स्ट एड बॉक्स निकालता अपना ज़ख्म साफ करने लगा।